स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ, बिहार में नगर पालिका चुनाव की घोषणा हो गई है। दो चरणों में होगी वोटिंग। पहले चरण में एक सौ छप्पन नगर पालिका में 10 अक्टूबर को वोटिंग होगी, मतगणना 12 अक्टूबर को होगी। दूसरे चरण के लिए 20 अक्टूबर को वोट पड़ेंगे, काउंसलिंग काउंटिंग 22 अक्टूबर को होगी। नगर पालिका का चुनाव पहली बार तीन पदों, पार्षद, उप उप मुख्य पार्षद और मुख्य पार्षद के लिए होगा। वोटिंग ईवीएम से होगी। राज्य निर्वाचन आयोग ने पटना सहित 19 नगर निगमों के साथ सभी 38 जिलों में क्षेत्र विस्तारित, उत्क्रमित और नवगठित शहरी निकायों के वार्ड पार्षदों सहित पुराने शहरी निकायों में मुख्य व उप उप मुख्य पार्षद का आरक्षण जारी कर दिया है। उन्नीस नगर निकाय में सात में पिछला आरक्षण लागू रहेगा। आयोग के अनुसार पटना, आरा, गया, छपरा, दरभंगा, भागलपुर और मुजफ्फरपुर नगर निगम में 2017 का आरक्षण ही लागू रहेगा। इसमें 2027 में परिवर्तन होगा। उन्नीस नगर निगम में नौ नगर नौ नगर निगमों में मेयर और डिप्टी मेयर का पद महिला के लिए आरक्षित किया गया है। आरा, दरभंगा, पटना, बेगूसराय, बेतिया और सासाराम में महिला मेयर और डिप्टी मेयर होगी। पटना में डिप्टी मेयर महिला पर पिछड़ा वर्ग के लिए है, वहीं मेयर सामान्य वर्ग के लिए है। बाकी पांचों में मेयर और डिप्टी मेयर सामान्य वर्ग की महिलाओं के लिए आरक्षित किया गया है। 248 नगर पालिकाओं में से फिलहाल 224 में ही चुनाव कराए जाएंगे। शेष 24 में इसके तत्काल बाद चुनाव संभव है। पहली बार मुख्य और उप मुख्य पार्षद का चुनाव सीधे मतदान से होगा। मुख्य पार्षद के पदों पर जिन निकायों में पिछली बार चुनाव कराए गए थे, वहां आरक्षण में कोई बदलाव नहीं किया गया है, लेकिन उस मुख्य पार्षद के पदों पर एक नए सिरे से आरक्षण तय किया गया है। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, ऐसे ही अपडेट जानकारी।